हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और जो ये स्पॉन्ज दिखा रही हूँ वो इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि ये मेरा तीन चार दिन पहले का बना हुआ मैं फ्रिज में रखी थी और कोई ऑर्डर ही नहीं आ रहे थे ये बीच में कि मैं इसको बना दूँ। और आज ऑर्डर आया तो चलो अच्छा हुआ। आज है ना मेरा वीडियो इसीलिए लेट हो रहा है क्योंकि ऑर्डर ही नहीं थे, तो मैं सोची कि आज वीडियो क्या डालूँ, मेरे पास कोई वीडियो ही नहीं बचे थे। फिर आज शाम में जब मेरे पास ऑर्डर आया ना तो सच में मैं खुश हो गई। मैं बोली चलो अच्छा हुआ, थोड़ा लेट वीडियो जाएगा तो कोई बात नहीं, लेकिन वीडियो तो चले ही जाएगा ना मेरा। इसके लिए मैं ये खुशी खुशी बना रही थी और दिमाग में डिज़ाइन ही नहीं थे। बनाते बनाते सोची कि ला थोड़ा बास्केट टाइप का बना दूँ, उनको थोड़ा कलरफुल चाहिए थे, तो इस हिसाब से मैं बोली लाओ आज वही बना देती हूँ। और उम्मीद करूँगी कि आप लोगों को अच्छा ही लगेगा क्योंकि बहुत ही सुंदर बना है। और मैं ये चॉकलेट फ्लेवर था तो इसमें अच्छे से ही गनाश डाली हूँ। और मेरे whipping cream में भी देख रहे होंगे आप कितना चॉकलेटी चॉकलेटी दिख रहा है कि जब इसमें आप है ना अपने whipping cream में गनाश डालते हैं ना तो कितना ज़्यादा टेस्टी लगता है ना। आप बनाते होंगे तो आपको पता ही होगा। अगर आप लोग सीखना चाह रहे हैं तो एक बार ट्राई ज़रूर करें क्योंकि बेक cake बनाने में कोई दिक्कत नहीं, ओनली थ्री ingredients है। आप भी बेकरी जैसा cake बना सकते हैं जैसा कि मैं बनाती हूँ। मैं खुद तीन चीज़ यूज़ करती हूँ, dark compound, premix pristine का यूज़ करती हूँ और whipping cream use करती हूँ। आप भी ये तीन चीज़ अगर ले आएंगे ना तो आप घर पे ही बेकरी जैसा cake बना सकते हैं। और बनाने में कुछ भी नहीं है, थोड़ा हाथ में फिनिशिंग चाहिए और कोई दिक्कत नहीं है। तो शुरू शुरू में तो नहीं आएगा लेकिन बाद में आ जाएगा। और मुझे अपने cake की फ़ाइनल आइसिंग इतने अच्छे से नहीं करनी थी, लेकिन मैं सोची कि क्या डिज़ाइन बनाऊँ, तो पहले इसका पूरा कर दी हूँ। उसके बाद मेरे दिमाग में आया कि अरे मैं बास्केट टाइप का तो कुछ बना दूँ, उनको कलरफुल चाहिए तो इससे बन ही जाएंगे और सुंदर भी लगेंगे। तो मैं ऐसे ही एक बाउल रखे रहती हूँ जब मुझे dark compound मिलाना रहता है, उसमें बाउल में भी मिलाती हूँ, लेकिन ज़्यादातर ना मैं अलग से ही मिलाकर उसको यूज़ करती हूँ क्योंकि क्या रहता है ना थोड़ा बहुत तो बाउल में लगे ही रहता है, तो वाइट वाले में भी लग जाता है, तो कभी कोई डिज़ाइन बनाना रहता है तो दिक्कत आ जाता है। और मैं है ना परफेक्ट मेजरिंग से ही उसको व्हिप करती हूँ क्योंकि बचा के क्रीम कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो मैं है ना वेट मशीन रखे रहती हूँ और जो भी मैं premix भी वेट करके ही बनाती हूँ और whipping cream भी। हाँ, dark compound का मसला ही नहीं रहता क्योंकि वो ऑलरेडी वेट किया हुआ रहता है, उसकी पट्टियाँ रहती हैं, चार पट्टी रहती है चार सौ ग्राम में और पाँच सौ ग्राम में भी चार पट्टी रहती है, तो पता ही रहता है कि एक पट्टी अगर पाँच सौ ग्राम वाला है तो एक सौ पच्चीस ग्राम है और अगर चार सौ ग्राम वाला है तो सौ ग्राम है, तो उसको तो वेट करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। लेकिन premix और whipping cream मैं अच्छे से ही वेट करके ही बनाती हूँ, इसलिए मेरे पास उतने ज़्यादा बचते नहीं हैं। सौ के जी में सौ ग्राम ही लगते हैं। इसके लिए है ना मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही व्हिप कर लेती क्योंकि थोड़ा व्हिप करने में ना थोड़ा अच्छा नहीं लगता, थोड़ा रहता है ना तो व्हिप कर लेते हैं। और वैसे भी अगर मेरे पास ऑर्डर नहीं भी आएंगे तो मुझे घर के लिए बनाना रहेगा, इसलिए मैं थोड़ा कर ही ली कि कल मैं घर के लिए थोड़ा बना दूँगी। और ये है ना बास्केट टाइप का मैं बना रही हूँ, तो साइड में तो आप देखे होंगे कि चटाई वाली जो पैटर्न रहती है वही बनाई हूँ। और ये छोटा वाला नोजल ली हूँ नीचे वाले के लिए।
नूर का है, थर्टी फोर नंबर उसमें लिखा हुआ था। और ये जो ऊपर आप देख रहे हैं ना, क्योंकि थोड़ा थोड़ा ही फ्लावर्स बनाना था तो मैं बोली कि अगर फ्लावर्स मैं बनाने के लिए सारे कलर अलग से कलर करूँगी तो उतना अच्छा लुक भी नहीं आएगा। वाइट और मतलब जो कलर आप यूज़ करेंगे, दो कलर आता है ना तो काफ़ी सुंदर लगता है। और इससे है ना मेरा क्रीम वेस्ट भी नहीं होगा तो इसलिए मैं पाइपिंग बैग में ही कलर डाली हूँ और उसको रब करी हूँ और उसमें थोड़ा थोड़ा वाइट whipping cream डाल के फिर ये बना रही हूँ ना तो इतने सुंदर सुंदर से फ्लावर्स बन रहे हैं, कलरिंग जो आप देख रहे हैं। तो आपको भी कभी ऐसे दो चार कलर बनाना रहे तो ज़रूरी नहीं है कि आप बाउल में उतना सारा बर्तन निकालें, आप ये स्टेप भी फॉलो कर सकते हैं। लेकिन अगर कस्टमर आपको फ़ोटो भेज देंगे तो फिर आपको उसकी तरह करना पड़ेगा। और मैं दो तीन टाइप का नोज़ल लेके ये दो तीन टाइप का फ्लावर्स बनाई हूँ और फिर ग्रीन लीव्स बना दी हूँ, क्योंकि बास्केट में लीव्स ना रहे तो ऐसा अच्छा ही नहीं लगेगा। और ये बनाने के लिए ना मुझे नोज़ल अच्छा नहीं लगता है, मुझे पाइपिंग बैग से ही अच्छा लगता है बनाने में। आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। पाइपिंग बैग को वी शेप में कट कर देंगे ना तो सुंदर सुंदर सी लीफ बनने लगेंगी। और ये Cake अगर आप लोगों को मेरा पसंद आएगा तो please like share and subscribe ज़रूर कर देना। और ये रहा मेरे Cake का फाइनल लुक। उम्मीद करूँगी कि आप लोगों को बहुत पसंद आए और अच्छे से ही मैं हर जगह पे आप लोगों को दिखा रही हूँ। ऐसा ना रहे कि आप लोगों को कुछ समझ में ना आए, तो पूछना रहे तो कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.